हेलो एवरीवन, मैं यादवेंद्र सिंह आपका हार्दिक स्वागत करता हूं Magnet Brains Competition के इस चैनल पर। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं banking awareness से भरपूर एक सेशन दोस्तों, जिसमें आप हम सीखेंगे मिलकर banking awareness में हिस्ट्री में क्या-क्या घटनाएं घटी हैं। मतलब यह कि टॉपिक का नाम है banking in India before independence, मतलब ये कि स्वतंत्रता से पहले क्या-क्या घटनाएं घटी थी। तो चलिए शुरू करते हैं मेरे साथ आज का सेशन। फ्रेंड्स, बैंक जो है वो बहुत ही एक इंटरेस्टिंग फील्ड है और एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है। तो इसके बारे में डिस्कशन शुरू करने से पहले मैं आपको ये समझाना चाहता हूं कि बैंक होता क्या है, है ना। तो अगर, अ, छोटी सी एक डेफिनेशन मैं आपको एक्सप्लेन करूं तो कहा जाए कि what is bank, तो bank is an organisation which accepts demand deposit from public and lends money to the customers. मतलब ये कि बैंक वो संस्था है जो जनता से डिपॉजिट एक्सेप्ट करती है और साथ में कस्टमर को लोन देती है, ये बैंक कहलाता है। एग्जैक्टली ये बेसिक डेफिनेशन है, आगे हम और इसे एडवांस तरीके से पढ़ेंगे, लेकिन फिलहाल आज हमारा जो लक्ष्य है वो है बैंकिंग का इतिहास पता करना। तो चलिए शुरू करते हैं कि पहला जो है वो क्या घटना है घटी। तो दुनिया का पहला बैंक कौन सा था? World first bank. दोस्तों क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, फ्रेंड्स क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि बताइए दुनिया में बैंकिंग का कॉन्सेप्ट लाने का श्रेय किस देश को जाता है। तो आप बताएंगे कि ये जो है वो जाता है किसको? इटली को। क्लियर है? इटली जो है वो दुनिया में बैंकिंग का कॉन्सेप्ट लेके आया। बेसिकली 1157, मतलब आप सोच लीजिए कि लगभग आज से थाउजेंड ईयर बिफोर जो है इटली में बैंकिंग का कॉन्सेप्ट आ गया था। और दुनिया का पहला बैंक जो माना जाता है that is Bank of Venice. ये नाम बहुत अच्छे से आप याद कर लीजिए, Bank of Venice. Bank of Venice was the first bank which was established in the world. दुनिया में स्थापित हुआ पहला बैंक। ईयर बहुत अच्छे से याद करेंगे 1157, मतलब पहले पहल सबसे पहले यही बैंक स्टैब्लिश हुआ था, बैंक ऑफ वेनिस। वेनिस एक शहर है कहां? इटली में, जिसके नाम पर यह बैंक खुला था। अब दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए कि भैया दुनिया में पहला बैंक तो खुल गया, पर इंडिया में पहला बैंक, तो आपको बता दूं इंडिया में पहला बैंक खुलने में काफी समय लगा और दशकों का या सदियों का इंतजार भारतीयों को करना पड़ा, क्योंकि भारतीयों को तो पता ही नहीं था कि बैंक होता क्या है।
हालांकि ये मौका कब आया तो वो भी मैं आपको बता देता हूं। First bank open in India, मतलब ये कि भारत में पहला बैंक जो है वो कब खुला, तो बेसिकली ईयर आप याद रख लीजिए 1770, 1770 में जो है वो पहला बैंक खुला। और बैंक का नाम जैसे कि आप यहां पर पढ़ सकते हैं bank of Hindustan, 1770, bank of Hindustan. ये जो बैंक ऑफ हिंदुस्तान है ये पहला बैंक था जो भारत में स्टैब्लिश हुआ, कोलकाता में स्टैब्लिश हुआ था फ्रेंड्स ये बैंक। और इसकी खासियत ये है कि ये कोलकाता में इसलिए स्टैब्लिश किया गया था क्योंकि ब्रिटिशर्स जो हैं उनका होल्ड सबसे पहले बंगाल में ही बहुत अच्छा था और वो उसे आगे बढ़ाना चाहते थे। अपने बिजनेस, अपने व्यापार को आगे बढ़ाने के लिए, अपनी सहूलियत के लिए उन्होंने कोलकाता में ये बैंक खोला। तो भैया भारत का पहला बैंक बैंक ऑफ हिंदुस्तान, भारत में स्टैब्लिश्ड पहला बैंक बैंक ऑफ हिंदुस्तान, आप याद रखेंगे। तो फिर मेरे साथ आप दो पॉइंट बताइए, पहला कमेंट में कि वर्ल्ड का पहला बैंक बैंक ऑफ वेनिस और इंडिया का पहला बैंक बैंक ऑफ, कौन सा bank? Bank of Hindustan. Bank of Hindustan जो है ये बेसिकली भारत का पहला बैंक है। अब आगे चलते हैं कि पहला बैंक तो खुल गया, लेकिन आगे की बैंकिंग यात्रा आसान थी या कठिन थी, कैसे चेंजेस आए वो मैं आपको बताता हूं। चलिए अगली स्लाइड पर मैं आपको ले चलता हूं। Establishment of presidency bank. Friends, presidency उन इलाकों को कहा जाता था जिन पर अंग्रेजों के द्वारा अपॉइंटेड एक प्रेसिडेंट राज किया जाता कर, करता था और उसके अधीन जो इलाका आता था उस इलाके को प्रेसिडेंसी बोलते थे। जैसे कि कोलकाता प्रेसिडेंसी, जैसे कि बॉम्बे प्रेसिडेंसी, जैसे कि मद्रास प्रेसिडेंसी, ये सब जो है वो प्रेसिडेंसी कहलाते थे। और जो बैंक इन प्रेसिडेंसीज में खुले वो क्या कहलाए? Presidency bank. फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं, अगर आप ये देखें पेनिनसुला रीजन जो है वो इंडिया का, तो यहां पर कहीं जो है वो क्या है आपका कोलकाता, जिसे उस समय कैलकाटा कहा जाता था, है ना। ये जो है बेसिकली महाराष्ट्र के आसपास का इलाका है और यहां पर जो है ये जगह है, ये बेसिकली आज का मुंबई है, लेकिन उस समय का क्या है, बॉम्बे है, है ना। और आपको बता दूं कि ये जो है वो उस समय का मद्रास है जो आज का चेन्नई है। क्लियर है? तो ये तीन शहर थे जो तीनों प्रेसिडेंसी कहलाती थी, Calcutta presidency, Bombay presidency, Madras presidency. अब मैं आपको बताता हूं कि घटना क्या घटी। घटना यह घटी कि भैया सबसे पहले देखिए 1806, है ना, ध्यान से देखिएगा क्योंकि ये क्वेश्चंस जो हैं एग्जाम्स में काफी रिपीट होते हैं, पूछे जाते हैं। तो भैया 1806 में, मतलब कि 1806 में, क्लियर है, 1806 में बैंक स्टैब्लिश हुआ, नाम था बैंक ऑफ कोलकाता। देखिए ये लिखा हुआ है बैंक ऑफ कोलकाता, ये।
1806 में स्टैब्लिश हुआ। क्लियर है? और इसी बैंक का नाम बदलकर बाद में कर दिया गया बैंक ऑफ बंगाल। देखिए इन 1809, 1806 में, 1809 में इस बैंक का नाम बदल के क्या कर दिया गया? बैंक ऑफ कोलकाता कर दिया गया। मतलब सॉरी, कोलकाता का जो है नाम बदलकर बैंक ऑफ बंगाल कर दिया गया। ये आप याद रखेंगे, है ना। मतलब ये कि बैंक ऑफ कोलकाता पहले था, बाद में बदल के हो गया बैंक ऑफ बंगाल। पहले प्रेसिडेंसी या शहर के नाम पर था और बाद में जो है वो किसके नाम पर हो गया? बाद में राज्य के नाम पर हो गया बैंक ऑफ बंगाल। इसके बाद फिर बात करते हैं, एक और प्रेसिडेंसी बैंक खुला 1940 में जिसका नाम था बैंक ऑफ बॉम्बे। फिर एक और बैंक खुला 1943 में जिसका नाम था बैंक ऑफ मद्रास। ये तीनों बैंक जो हैं वो प्रेसिडेंसी बैंक कहलाते थे। Is that clear? इन तीनों बैंकों ने इंडियन बैंकिंग हिस्ट्री में, इंडस्ट्री में बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया, बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और वो भूमिका क्या है आने वाली स्लाइड्स में हम पढ़ेंगे। फिलहाल मैं आपको बता दूं कि इन तीनों बैंकों को क्या बोला जाता है? प्रेसिडेंसी बैंक बोला जाता है, ये आप याद रखेंगे। Is that clear? Presidency bank, है ना। फिर से एक बार रिवाइज करा देता हूं कि तीन प्रेसिडेंसी बैंक हैं, ध्यान रखिए, तीन शहर, bank of Calcutta, bank of Bengal, bank of Bengal यहां पर हो गया, फिर बैंक ऑफ बॉम्बे और बैंक ऑफ मद्रास। तो कैलकाटा, बॉम्बे और मद्रास, ये तीन प्रेसिडेंसी बैंक खुले। ये तीनों प्रेसिडेंसी बैंक आगे जाके आपको फिर मिलेंगे। अभी फिलहाल हम देखते हैं हमें क्या मिलता है। इलाहाबाद बैंक 1865, क्लियर है? 1865, 1865, वो सन आप याद कर लीजिए। मैं आपको फिर से बता देता हूं कि हमने ईयर्स जो हैं वो कौन-कौन से पढ़े हैं। 1157, मतलब यहां पर स्टेब्लिश हुआ था बैंक ऑफ वेनिस। फिर हमने पढ़ा है 1770, और यहां पर कौन सा बैंक स्टेब्लिश हुआ? इंडिया का पहला बैंक, है ना, ये वर्ल्ड का पहला bank bank of Venice. India का पहला बैंक कौन सा खुला? बैंक ऑफ हिंदुस्तान। फिर 1806 में कौन सा बैंक खुला? बैंक ऑफ कोलकाता, जो बाद में बदल के हो गया था बैंक ऑफ बंगाल 1806। फिर 1840 में खुला कौन सा बैंक? बैंक ऑफ बॉम्बे। और 1843 में खुला कौन सा बैंक? बैंक ऑफ मद्रास। अब हम पढ़ रहे हैं क्या? 1865। याद रखिए, जब आप अकेले में बैठकर रिवीजन करेंगे तो इसी तरह से आपको एक टाइमलाइन बनानी है, एक ईयर का सीक्वेंस बनाना है, ताकि आपके दिमाग में भारत के बैंकों का इतिहास जो है वो पूरी तरह से छप जाए, प्रिंट हो जाए और आपको बेहतर तरीके से याद हो। तो भैया 1865 में क्या घटना घटी है वो मैं आपको बता रहा हूं कि 1865 में इलाहाबाद बैंक का स्टेब्लिशमेंट हुआ और इलाहाबाद बैंक के बारे में खास बात फ्रेंड्स ये थी कि it was the first bank in which Indians were share holder. मतलब ये कि भारतीय लोग जो है इसमें हिस्सेदार थे। ये इसकी सबसे खास बात थी, आप याद रखेंगे कि भारतीय लोग जो इसमें क्या थे, हिस्सेदार थे, है ना, ध्यान रखेंगे। मतलब ये हमारे लिए गौरव का क्षण था, गर्व का क्षण था कि अब हम वो लोग जो हमारे देश में अंग्रेजों के गुलाम थे, अब हम इस मुकाम पे आ गए कि हम जो हैं वो क्या बन गए, शेयर होल्डर बन गए एक बैंक में, हिस्सेदार बन गए, मतलब ऑलमोस्ट ये थोड़ा मालिकाना हक जैसी बात थी, मालिक वाली बात थी। तो इसलिए आपसे पूछा जाए which was the first bank in which Indians were share holder, मतलब वो कौन सा पहला बैंक था जिसमें भारतीय लोग हिस्सेदार थे, तो आप कहेंगे कि हिस्सेदार थे वो इलाहाबाद बैंक में थे, वो पहला बैंक था 1865 में। चलिए अब आगे ले चलते हैं आपको, आगे बात करते हैं 1865 के बाद अगला सीक्वेंस हमारा क्या है, तो भाई अगला सीक्वेंस है हमारा 1894, अठारह सौ चौरानवे। 1894, अठारह सौ चौरानवे में स्टेब्लिश हुआ पंजाब नेशनल बैंक। क्लियर है, आप लोगों देख सकते हैं पंजाब नेशनल बैंक का, है ना, बिल्डिंग देखिए बड़ी सुंदर सी लगाई हुई है, है ना। तो पंजाब नेशनल बैंक जो है भाई साहब बढ़िया बैंक है, अच्छा बैंक है, है ना। अगर आप अपना भविष्य इस बैंक में देखना चाहते हैं तो बस पढ़ते रहिए, है ना। हाँ, it was the first bank purely managed by Indians. Friends, managed का मतलब क्या होता है? प्रबंधित, मतलब इसका प्रबंधन जो है वो कौन देख रहे थे? भारतीय लोग देख रहे थे। It was the first bank fully managed by Indians, मतलब ये पहला बैंक था जिसका प्रबंधन पूरी तरह से कौन संभाल रहे थे? भारतीय संभाल रहे थे। एक और गर्व का क्षण कि भैया किसी बैंक में पैसा लगाना या हिस्सेदार होना अलग बात है, पर पूरा बैंक संभालना, मैनेजमेंट संभालना और बड़े गर्व की बात है। तो first bank which was fully managed by Indians, Punjab National Bank. आगे ले चलते हैं आपको, लेकिन इससे पहले आपको मैं कुछ और जानकारी दूं कि Punjab National Bank initially establish हुआ था कहां? लाहौर में। हम आजाद हुए 1947 में और उसके बाद इसे शिफ्ट किया गया कहां पर? दिल्ली में। तो फिलहाल जो इसका हेड ऑफिस दिल्ली में है। और एक और आपको एक्स्ट्रा बाइट, एक्स्ट्रा नॉलेज इसके बारे में बताता हूं कि ये जो पंजाब नेशनल बैंक है इसके फाउंडर्स और संस्थापक में से एक थे श्रीमान लाला लाजपत राय। फाउंडर भी थे और प्रबंधनकर्ता भी थे लाला लाजपत राय जी जो हैं ये बेसिकली इसके फाउंडर थे, है ना। कई बार एग्जाम्स में, परीक्षाओं में पूछा गया कि बताइए पंजाब नेशनल बैंक के फाउंडर इनमें से कौन थे, तो आप बताएंगे लाला लाजपत राय। और भी लोग थे, लेकिन मेन जो व्यक्ति हैं, हीरो हैं, स्वतंत्रता सेनानी हैं, इस वजह से मैं इनका नाम आपको याद दिला रहा हूं। चलिए आगे लिए चलते हैं कि अठारह सौ चौरानवे के बाद अगला सीक्वेंस जो है वो क्या है, तो establishment of Central Bank of India. और ईयर जो है वो आपको अगला याद रखना है, वो क्या रखना है, 1911, 1911। Central Bank of India establish हुआ। सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की खासियत यह है कि ये वो पहला बैंक है जिसमें भारतीय लोग पूरी तरह से मालिक बन गए। मतलब ये कि आपसे पूछा जाए which was the first bank fully owned by Indians, वो पहला बैंक कौन सा था जिसके मालिक पूरी तरह से भारतीय थे, तो आपको बता देता हूं कि भैया सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ये पहला बैंक था जिसके मालिक जो है वो पूरी तरह से कौन थे? भारतीय थे, है ना। हम भारतीयों के मालिकाना हक वाला पहला बैंक था सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, ये आप याद रखेंगे। क्लियर है? फिर से आपको टाइमलाइन याद दिला देता हूं। दुनिया का पहला bank 1157 bank of Venice, India का पहला बैंक 1770 बैंक ऑफ हिंदुस्तान, 1806 में खुला बैंक ऑफ कोलकाता जो बाद में हो गया बैंक ऑफ बंगाल, 1840 में खुला बैंक ऑफ बॉम्बे, 1843 में खुला बैंक ऑफ मद्रास, फिर 1865 में खुला इलाहाबाद बैंक, 1894 में खुला पंजाब नेशनल बैंक, 1911 में खुला, 1911 में क्या खुला? सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। तो मतलब ये आपको डिफरेंट कलर से मैं समझाता हूं कि ये है पूरी तरह से कंप्लीटली मालिकाना हक वाला बैंक, पूरी तरह से जिसके जो है मालिक हम थे, ये वो बैंक था 1911। अच्छा, फिर हम पूरी तरह से जिसका प्रबंधन कर रहे थे पंजाब नेशनल बैंक, है ना, जिसका पूरी तरह से मालिक बन गए central bank of India, Punjab national bank, हम पूरी तरह से इसका प्रबंधन कर रहे थे, हम पहली बार पार्टनर बने इलाहाबाद बैंक। क्लियर है? ये तीनों प्रेसिडेंसी बैंक है, ये इंडिया का पहला बैंक है और ये वर्ल्ड का पहला बैंक। ये ईयर्स भी मैंने आपको याद करा दिए, ईयर्स याद करिए, दिमाग में छप जाना चाहिए। वीडियो एक बार देखो, हमेशा के लिए दिमाग में छप जाए। Is that clear? चलिए आगे बात करते हैं, क्या घटनाएं घटी। अब 1921 का समय आया है ना, 1921 है ना, यहां पर बोल रहे हैं मर्जर ऑफ प्रेसिडेंसी बैंक। फिर वही बात, तीन बैंकों की बात हुई थी हमारी, कौन कौन से तीन बैंकों की बात हुई थी तो देख लीजिए। सबसे पहले बैंक ऑफ बंगाल, क्लियर है। अच्छा, फिर उसके बाद यहां पे आपका बैंक ऑफ बॉम्बे, और फिर यहां पर क्या है, बैंक ऑफ मद्रास। फ्रेंड्स, इन तीनों बैंकों को मर्ज कर दिया गया, एक बना दिया गया, और मर्ज करके जो नया बैंक बना that was imperial bank. Clear है, है ना। इंपीरियल बैंक जो है वो इन तीनों प्रेसिडेंसी बैंक को मिलाकर बनाया गया, और ये तीनों प्रेसिडेंसी बैंक जो हैं वो बेसिकली आपसे पूछा जाएगा हमेशा कि इंपीरियल बैंक किन तीन बैंकों से मिलकर बना है, तो आप बताएंगे bank of Bengal, bank of Bombay, bank of Madras. Bar bar map पे आपको इसलिए दिखा रहा हूं ताकि आप याद रखें, एग्जाम में पूछा जाता है।
अब ये bank of Bengal, bank of Bombay और बैंक ऑफ मद्रास, ये जो है वो ठीक है मर्जर हो गया। कौन सा बैंक बना? इंपीरियल बैंक। और इंपीरियल बैंक की खासियत मैं आपको बता देता हूं कि ये जो है वो 1921 में जब बना इन तीनों से मिलकर, तो ये जो है वो उस समय का लार्जेस्ट बैंक ऑफ इंडिया बन गया, मतलब भारत का सबसे बड़ा बैंक बन गया उस समय इंपीरियल बैंक। क्लियर है, है ना? और किन तीन बैंकों से मिलकर बना है? Bank of Bengal, bank of Bombay and bank of Madras. Clear है? ध्यान रखेंगे इंपीरियल बैंक आगे की स्लाइड्स में फिर आपको मिलेगा, आगे की वीडियोस में फिर आपको ये मिलेगा, क्योंकि इंपॉर्टेंट रोल इसने प्ले किया। मैंने आपको बार बार बताया प्रेसिडेंसी बैंक इंपॉर्टेंट है, है ना, तो ध्यान में रखिए। एक और ईयर हमारी लिस्ट में ऐड हो गया 1921। लास्ट में सारे ईयर्स में आपसे रिवाइज करवाऊंगा, कमेंट में लिखवाऊंगा। इज दैट क्लियर? तो तैयार रहिए उसके लिए। आगे बढ़ते हैं भैया, आगे की घटना हमें क्या पढ़नी है। वैसे अब बैंकों का मर्जर हो चुका है, मतलब कौन से बैंक? प्रेसिडेंसी बैंक। और अब देश में मैं आपको बता देता हूं कि वो समय चल रहा है जब बैंकिंग इंडस्ट्री बहुत अच्छा नहीं कर रही थी। 1915 के आसपास, मतलब ये मैं बोलूं कि 1895 से लेकर 1915 तक दोस्तों ये जो औरा रहा, ये जो समय रहा, इस समय के दौरान लगभग 60 बैंक खुले और 60 बैंक बंद भी हो गए। ऐसा क्या कारण था कि बैंक जो है इंडिया में जितनी जल्दी खुल रहे थे उतनी जल्दी बंद भी हो रहे थे? क्या रीजन था? इस बात का पता लगाने के लिए बेसिकली किसी को कुछ काम सौंपा गया, वो मैं आपको बताता हूं। ये भाई साहब है ना, हिल्टन जी है ना, और इनके एक साथी थे मिस्टर यंग, और हिल्टन यंग की ये जोड़ी कही जाती है। ब्रिटिश ऑफिसर्स थे, इकोनॉमिस्ट भी थे, और इन्हें काम सौंपा गया कि पता लगाइए कि भारत में बैंकिंग अर्थव्यवस्था के चरमराने का कारण क्या है और भारत में बैंकिंग को फिर से अगर ग्रो कराते हैं तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, भारत में बैंकिंग के विकास के लिए हमें क्या करना चाहिए। तो हिल्टन और यंग कमीशन जो है ये बेसिकली एक और नाम से जाना जाता है, आपको मैं बता देता हूं कौन से नाम से जाना जाता है। ये जाना जाता है रॉयल कमीशन के नाम से, royal commission on Indian currency and finance. एक नाम इसका ये हो गया, एक नाम ये हो गया हिल्टन यंग कमीशन। दोनों ही कमीशन एक ही बात है। कब रिपोर्ट सौंपी थी हिल्टन यंग कमीशन ने? 1926। ठीक है, मिस्टर हिल्टन और मिस्टर यंग जो है वो ब्रिटिश ऑफिसर्स थे, इकोनॉमिस्ट थे, इनका एक पैनल बना था और ये कमीशन ने किया क्या? रेकमेंड किया। किसको रेकमेंड किया? आरबीआई को रेकमेंड किया। Reserve bank of India establish होना चाहिए। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया क्या है? हमारे देश का केंद्रीय बैंक है, सारे बैंकों को संभालने वाला बैंक है। तो सभी बैंकों को संभालने के लिए एक करता धरता तो कोई होना चाहिए, और इसी वजह से स्थापना की सिफारिश की गई रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के लिए।
रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की सिफारिश किस कमेटी की रिकमेंडेशन पे हुई? अगर ये प्रश्न एग्जाम में पूछा जाए तो आप जवाब देंगे हिल्टन यंग कमीशन, और उसी कमीशन का नाम है रॉयल कमीशन। मतलब ऑप्शन में दोनों में से कोई भी आए आपके लिए एक ही बात है। Is that clear? अच्छा, अब आपको एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं ये बताता हूं कि बेसिकली हिल्टन और यंग जब अपनी इस कमेटी की रिपोर्ट पर काम कर रहे थे तो उन्होंने साथ-साथ भारत की कुछ बुक्स जो है वो पढ़ी जो इकोनॉमी से रिलेटेड थी, और एक बुक में उन्हें रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जैसे किसी संस्था को एस्टेब्लिश करने की प्रेरणा मिली। तो कहा जाता है या पूछा जाता है कि बताइए हिल्टन और यंग कमीशन को या हिल्टन और यंग को जो है आरबीआई के एस्टेब्लिशमेंट की सिफारिश करने की प्रेरणा कहां से मिली? तो वो बुक जो है लिखी थी बी आर अंबेडकर साहब ने। किसने लिखी थी? बी आर अंबेडकर साहब ने। तो अब आप समझ सकते हो कि भैया इतनी महान हस्ती, इतनी बड़ी हस्ती, नाम ही काफी है। तो आपसे पूछा जाएगा कि उनकी बुक का नाम क्या है, तो बुक का नाम था problem of rupee, its origin and its solution. ये बुक का नाम है problem of rupee, its origin and its solution. ये बी आर अंबेडकर की बुक है और इसी पुस्तक से हिल्टन यंग कमीशन ने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को स्थापित करने की सिफारिश के लिए प्रेरणा ली कि भैया देश में ऐसा बैंक होना चाहिए और यही भारतीय बैंकिंग इंडस्ट्री को ग्रो करा सकता है, उसके विकास में इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। चलिए आगे ले चलते हैं आपको। हिल्टन यंग कमीशन ने अपनी रिपोर्ट सौंप दी है। समय है 1926 का, 1926। तो 1926 में जब हिल्टन यंग कमीशन ने अपनी रिपोर्ट सौंप दी, उसके बाद उस रिपोर्ट पे क्या काम हुआ? तो अब धीरे-धीरे नए-नए बिल पास होने लगे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बनाने के लिए। अच्छा, आपको पता है उन दिनों हमारे यहां पार्लियामेंट की सुविधा उपलब्ध नहीं थी, तो हमारे सारे बिल जो पास होते थे वो ब्रिटेन में होते थे, ब्रिटिश पार्लियामेंट में। तो ये बिल भी जो है वो कहां पास हुआ? ब्रिटिश पार्लियामेंट में पास हुआ कि भैया रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बनाने, लेकिन अभी पास नहीं हुआ। काफी सालों के सुधार के बाद, काफी सालों के अपडेट के बाद, काफी वर्षों के बाद फाइनली 1934 में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बनाने का कानून पास हुआ। और जब कोई कानून पास होता है तो उसे हम क्या बोलते हैं? एक्ट। दिखाता हूं आपको, ये रहा आरबीआई एक्ट 1934। मतलब 1926 में सिफारिश हुई कि आरबीआई बनाइए, तो इसके बनाने के लिए पहले इसका कानून पास हुआ आरबीआई एक्ट 1934। और ये जो आरबीआई एक्ट 1934 पास हुआ फ्रेंड्स, ये जो है वो माइलस्टोन साबित हुआ इंडियन बैंकिंग इंडस्ट्री में, क्योंकि ये वो कानून है जिसके दम पर, जिसके बल पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया स्थापित हुआ। आपसे पूछा जाए एग्जाम में कि किस कानून के तहत या किस कानून के अंडर में, किस लॉ या एक्ट के तहत रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया स्टैब्लिश हुआ, आप बताएंगे आरबीआई एक्ट 1934।
All type of powers of RBI given in RBI act 1934, मतलब आरबीआई के पास आज जो भी शक्तियाँ हैं, आरबीआई के पास जितनी भी शक्तियाँ हैं, ये सारी शक्तियाँ जो हैं वो किसकी दी हुई है? आरबीआई एक्ट 1934 की। मतलब ये कि आरबीआई क्या करेगा, कैसे करेगा, क्या काम करेगा, उसके पास क्या पावर्स हैं, ये सब कहां डिफाइन है? आरबीआई एक्ट 1934 में। फिर आपको बताता हूं कि बैंक बहुत सारे होते हैं और ऐसे बैंक जो कि लिस्टेड हैं आरबीआई एक्ट 1934 में, और वो भी आरबीआई एक्ट 1934 की सेकंड शेड्यूल में लिस्टेड होते हैं। आरबीआई एक्ट 1934 की सेकंड शेड्यूल में जो बैंक लिस्टेड होते हैं उन्हें कहा जाता है शेड्यूल्ड बैंक। क्या कहा जाता है फ्रेंड्स? शेड्यूल्ड बैंक, हिंदी में बोलते हैं अनुसूचित बैंक। आगे जब मैं आपको टर्मिनोलॉजी पढ़ाऊँगा तब भी बताऊँगा कि शेड्यूल्ड बैंक क्या होते हैं। बाकी इतना ध्यान रखिए कि वो बैंक शेड्यूल्ड बैंक कहलाते हैं जो आरबीआई एक्ट 1934 की सेकंड शेड्यूल में लिस्टेड होते हैं, दिए रहते हैं, उनको शेड्यूल्ड बैंक कहा जाता है, जो आरबीआई के नियम फॉलो करते हैं, आरबीआई के बहुत सारे फायदे भी उससे मिलते हैं। तो इंपॉर्टेंट है आरबीआई एक्ट 1934, याद रखिएगा। इसी के बिहाफ पर, इसी के बल पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई। चलिए आगे ले चलते हैं आपको। स्टेब्लिशमेंट ऑफ आरबीआई, मतलब ये कि आरबीआई का स्थापना या आरबीआई की स्थापना, क्योंकि अब कानून तो पास हो गया 1934। याद रखिएगा मैं ये जो भी आपको पढ़ा रहा हूँ, जितने भी ईयर्स आपको बता रहा हूँ, लास्ट में सब आपको बताने हैं, है ना। तो आप ध्यान रखिए, है ना, कमेंट में आप जरूर टाइप कीजिएगा ये सारे जो, जितने भी आ, मैं ईयर्स आपको बता रहा हूँ, एक एक करके हम सारे रिवाइज करेंगे वीडियो के आखिरी में, इसलिए वीडियो बीच में बिल्कुल ना छोड़े, आखिरी तक देखें, क्योंकि मैं शुरू से लेकर आखिर तक आपको बताऊँगा कि कौन-कौन से बैंक जो है वो स्टेब्लिश हुए। ठीक है, तो एस्टेब्लिशमेंट ऑफ आरबीआई मतलब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई। डेट आप याद रख लीजिए, डेट जो है वो है फर्स्ट अप्रैल 1935, है ना, गोल्डन डेट फर्स्ट अप्रैल 1935, 1 अप्रैल 1935 को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई। हालाँकि शुरुआत में इसका जो हेड ऑफिस है वो कहां था? कोलकाता में था। आरबीआई का हेड ऑफिस कहां था? कोलकाता में था। क्लियर है? और फिर जल्दी ही ये जो हेड ऑफिस है वो कहां शिफ्ट हो गया? मुंबई में। कब शिफ्ट हो गया? 1937 में। 1937 में ये जो हेड ऑफिस है ये मुंबई शिफ्ट हो गया, और आज भी आरबीआई का हेड ऑफिस कहां पर है? मुंबई में है। क्लियर है? आपको एक और जानकारी देना चाहूँगा कि सर ऑसबॉर्न स्मिथ जो है ये आरबीआई के फर्स्ट गवर्नर थे, आरबीआई के पहले गवर्नर थे सर ऑसबॉर्न स्मिथ। क्लियर है? एक और आपको फैक्ट बता दूँ कि आरबीआई के जो पहले गवर्नर थे ये ब्रिटिशर थे। अगर आपसे पूछा जाए कि आरबीआई के फर्स्ट इंडियन गवर्नर कौन थे, तो भैया आरबीआई के फर्स्ट इंडियन गवर्नर जो थे वो थे सी डी देशमुख।
सीडी देशमुख। ये आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर थे और इनका अपॉइंटमेंट हुआ था 1942 में। तो यहाँ पर दो आपको महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है। पहली तो ये कि आरबीआई के पहले गवर्नर कौन थे? सर ऑसबॉर्न स्मिथ। और फिर दूसरी जानकारी मिलती है कि आरबीआई के दूसरे गवर्नर कौन, या मेरा कहने का मतलब है कि आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे, वो थे आपके सीडी देशमुख। ये आप याद रखेंगे। क्लियर है? चलिए चलते हैं नई स्लाइड की तरफ, अगली जानकारी की तरफ। तो पब्लिक ओनरशिप एक्ट 1948, मतलब ये कि सार्वजनिक स्वामित्व अधिनियम 1948। अब थोड़ा सा समझिए डिटेल में। ये 1948 का समय है जिस समय ये कानून पास हुआ। और आपको ये बता दूँ कि बेसिकली <clears throat> 1948 में जब ये कानून पास हुआ, इस कानून की जरूरत ये थी कि हम आजाद हो चुके थे 1947 में, लेकिन 1947 से पहले जब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बना था तो बनाया था ब्रिटिशर्स ने, अंग्रेजों ने। और ब्रिटिशर्स ने जब आरबीआई बनाया था तो वो मालिक भी थे और बहुत सारे ब्रिटिश इंडस्ट्रियलिस्ट का पैसा, ब्रिटिश बिजनेसमैन का पैसा भी उसमें लगा था। मतलब ये कि RBI was working for private share holders, मतलब ये निजी जो है स्वामित्व वाले कंपनियों के लिए या इन्वेस्टर्स के लिए काम कर रहा था। अब जब हम आजाद हो गए, भारत सरकार आ गई देश में, हमारी सरकार आ गई, तो अब सबसे बड़ी दिक्कत यह थी कि वो ऑर्गेनाइजेशन जो हमारे यहाँ नोट छापता है, वो ऑर्गेनाइजेशन जो महँगाई कंट्रोल करता है, बैंकों के लिए रूल्स बनाता है, जीडीपी पर नजर रखता है, कैश फ्लो को कंट्रोल करता है, इतनी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन अभी भी प्राइवेट है। मतलब यह कि इसके सहारे अंग्रेज जो हैं वो हमारी इकोनॉमी को अपनी उंगलियों पर नचा सकते थे और यही बात जो है वो सरकार को खाए जा रही थी। और इसी वजह से सरकार ने कानून बनाया पब्लिक ओनरशिप एक्ट, सार्वजनिक स्वामित्व अधिनियम। This act given the power to government, इस एक्ट ने गवर्नमेंट को क्या दे दिया? पावर दे दी, एक शक्ति दे दी। क्या दे दी? कि government can acquire any private organisation to make it nationalise. मतलब ये कि इस कानून के तहत सरकार किसी भी निजी संस्था का अधिग्रहण करके उसे सरकारी बना सकती थी। इसमें ऐसे प्रोविजंस थे कि सरकार उसे नेशनलाइज कर सकती थी, राष्ट्रीयकृत कर सकती थी। अब मैं जो बात कर रहा हूँ राष्ट्रीयकृत या नेशनलाइजेशन, तो ध्यान से सुनिए कि जो नेशनलाइजेशन है इसका मतलब यह है कि जब किसी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में 50% से ज्यादा शेयर्स सरकार खरीद लेती है तो उस ऑर्गेनाइजेशन को बोला जाता है नेशनलाइजेशन या नेशनलाइज्ड ऑर्गेनाइजेशन, राष्ट्रीयकृत संस्था। क्लियर है? अब ये पावर मिल गया है तो सबसे पहले क्या किया होगा गवर्नमेंट ने, आप अंदाजा लगा सकते हैं, है ना, लगाइए अंदाजा, तब तक मैं नया जो है पॉइंट लगाता हूं, नेशनलाइजेशन ऑफ आरबीआई। आप समझ गए होंगे कि आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कर दिया गया है ना, और पब्लिक ओनरशिप एक्ट 1948 का सहारा लिया गया इसमें, जो मैंने इससे पहले आपको बताया। गवर्नमेंट ने आरबीआई को नेशनलाइज कर दिया कि मतलब ये कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है वो अब पूरी तरह से राष्ट्रीयकृत हो गया। मैंने आपको समझाया कि भैया गवर्नमेंट को चिंता थी, एंजाइटी थी कि ये प्राइवेट रहा तो अंग्रेज हमारी इकोनॉमी को नचा सकते हैं अपनी उंगलियों पर, और इसीलिए जो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो हमारे फाइनेंशियल सिस्टम का रेगुलेटर है उसे पूरी तरह से राष्ट्रीयकृत करने की प्लानिंग हुई। क्लियर है? और फाइनली पब्लिक ओनरशिप एक्ट की मदद से फर्स्ट ऑफ जनवरी 1949, ये डेट याद रखेंगे, बड़ी इंपॉर्टेंट डेट है, ये भी एक स्वर्णिम डेट है, ये भी एक स्वर्ण दिनांक है, 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास। क्यों? क्योंकि इस दिन आरबीआई का क्या हुआ था? नेशनलाइजेशन हुआ था, आरबीआई का राष्ट्रीयकरण हुआ था। ये आप याद रखेंगे, राष्ट्रीयकरण, नेशनलाइजेशन ऑफ आरबीआई। तो आरबीआई का जो राष्ट्रीयकरण हुआ था फर्स्ट जनवरी 1949, तो इससे फर्क क्या पड़ा? इससे फर्क यह पड़ा कि पहले जो आरबीआई ब्रिटिश शेयर होल्डर्स के अधीन था, अब ये आरबीआई भारत सरकार का हो गया, भारत का हो गया, पूरी तरह से एक भारतीय संस्था हो गया, हमारा अपना केंद्रीय बैंक। और इसी को सेलिब्रेट करते हैं हम लोग हर साल, क्योंकि फर्स्ट ऑफ जनवरी को हम इंडियंस मनाते हैं क्या? RBI day. RBI day celebrate करते हैं। तो आपसे अगर कभी पूछ ले कि भैया आरबीआई तो स्थापित हुआ था 1 अप्रैल 1935 को, मैंने आपको डेट याद कराई थी कि आरबीआई की स्थापना कब हुई थी, आरबीआई कब स्टेब्लिश हुआ था? फर्स्ट अप्रैल 1935। ये जो फर्स्ट अप्रैल 1935 है आरबीआई की स्थापना हुई थी, और नेशनलाइजेशन कब हुआ था? फर्स्ट जनवरी 1949। दोनों इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, 1 अप्रैल भी और 1 जनवरी भी। लेकिन आरबीआई हमारा कब हुआ? फर्स्ट जनवरी को। इसीलिए फर्स्ट जनवरी को हम क्या मनाते हैं? RBI day, reserve bank of India दिवस। चलिए आपको आगे लिए चलते हैं। हम आजाद हो चुके हैं और हमारा डिस्कशन आजादी तक ही था, लेकिन ये वो समय है, है ना, जैसे कि हमारा टॉपिक जो था वो था कि भैया आजादी से पहले बैंकिंग में क्या घटनाएं घटी, लेकिन ज्यादातर जो प्रशासनिक घटनाएं हैं, सरकार के द्वारा किए गए काम हैं, वो हमारे संविधान लागू होने के बाद शुरू हुए, 1950 के बाद शुरू हुए। तो ये बीच के जो काम हैं, जो कानून उन्होंने बनाए, ये भी मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं इसी में, है ना।
बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट पास किया 1949 में, क्योंकि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अब क्या हो चुका है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अब सरकारी हो चुका है, मतलब ये नेशनलाइज हो चुका है। तो जब अब हमारे पास खुद का सेंट्रल बैंक है तो हमारे पास खुद का बैंकिंग का कानून भी होना चाहिए, मतलब ऐसा कानून जिसमें या जिसके पावर्स के तहत रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया भारत के बैंकों को चला सके। तो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट जो है ये बेसिकली कहलाता, बड़ा इंपॉर्टेंट है देखिए, ये कहलाता है constitution of Indian banking. Exam में पूछा जाता है which of the following act is known as constitution of Indian banking, किस एक्ट को भारतीय बैंकिंग का संविधान कहा जाता है? तो आप बताएंगे कि भैया ये जो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट है इसे भारतीय बैंकिंग का संविधान कहा जाता है, है ना। मतलब ये कि आरबीआई अपने सारे काम, बैंकों को चलाने के काम, बैंकों को लाइसेंस देने के काम, ये सारे काम जो है वो इसी एक्ट के तहत करता है। एक और बड़ी बात आपको बता दूं कि वो संस्था जो पैसे का लेन देन करती है, वो संस्था जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, अगर वो आर ये बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 में लिस्टेड है, financial institution which are listed under banking regulation act 1949 called bank. मतलब ये कि एक एक्ट के हिसाब से भी बैंक की डेफिनेशन हो सकती है कि financial institution which included in Banking Regulation Act 1949 is called bank. Clear है? मतलब ये कि और कोई संस्था नहीं, अगर वो इसमें एस्टेब्लिश है तो वो क्या कहलाएगा? बैंक कहलाएगा। चलिए तो अब आगे मैं आपको बताता हूं कि डिस्कशन जो है आगे का हमें क्या करना है। फ्रेंड्स, मैंने आपको आज समझाया कि भारत में आजादी से पहले बैंकिंग के क्षेत्र में क्या इंपॉर्टेंट घटनाएं घटी। अब जब दोबारा हम अगले वीडियो में मिलेंगे तो मैं आपको समझाऊंगा कि आजादी के बाद भारतीय बैंकिंग ने कैसे अंगड़ाई ली, कैसे जो है वो डेवलपमेंट की राह पर आगे बढ़ा और क्या-क्या परेशानियां आई और क्या-क्या सुधार किए गए। क्लियर है फ्रेंड्स? मैं आपको बता देता हूं कि हम मतलब Magnet Brains Competition डेडिकेटेड हैं, प्रतिबद्ध हैं 100% फ्री एजुकेशन के लिए, फ्री प्रिपरेशन के लिए for all competitive and government exams. Bank, SSC, RRB, all other state and central level exams. Free education, quality education. आपका सिलेक्शन हमारा सेटिस्फैक्शन। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक यू एवरीवन, जय हिंद।